दोस्तों कैसे सब लोग, आशा करता हूँ सब लोग बहुत ही अच्छे और बढ़िया होंगे। तो आज की हमारी जो वीडियो है बहुत ही खास और इंटरेस्टिंग होने वाले है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं endura Mass के बारे में। हिंदुस्तान में जाना जाता है कि endura Mass बहुत ही एक बढ़िया और खास किस्म की वजन बढ़ाने वाले ड्रिंक्स है, जो आप किसी भी टाइम पे ले सकते हो, चाहे आप जिम जा सकते हो चाहे आप जिम नहीं जा सकते हो, कोई भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इस endura Mass की पूरा डिटेल्स, क्योंकि मैं इसे किस दिन से इस्तेमाल कर रहा था और पहले भी किया है, तो मेरा जो एक्सपीरियंस है बहुत दिन तक के एक्सपीरियंस है और मैं आपकी साथ शेयर करूंगा मेरे सारे जो एक्सपीरियंस है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो पहले एक चीज मैं क्लियर कर दूं, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए। तो बात करें endura Mass की, इसकी एनर्जी वैल्यू की, तो पर 100 ग्राम के हिसाब से देखोगे तो पर 100 ग्राम के आपको करीबन 400 किलो कैलोरी मिल रहे हैं, 15 ग्राम की प्रोटीन मिल रहे हैं, 71 ग्राम के आपको मिल रहे हैं कार्बोहाइड्रेट, करीबन 30 ग्राम के आसपास इसमें आपको शुगर मिल रहे हैं, जिसमें से 16 ग्राम एडेड शुगर, फैट भी ज्यादा मिल रहे हैं। और दोस्तों तीन फ्लेवर में आता है, चॉकलेट, बनाना और एक वेनिला, जो बहुत ही खराब टेस्ट है, लेकिन इनमें से सबसे अच्छा फ्लेवर चॉकलेट है, वो खाने में बेहतर है। और बात करें कि ये आपको किसके साथ लेना चाहिए, उसके बाद मैं बताऊंगा कि ये कितना काम करते हैं नहीं। देखो दोस्तों, कोई भी अगर weight gainer हो और अपनी वजन को बढ़ाना चाहते हो, आप अपनी कैलोरीज ज्यादा हाई करना चाहते हो, तो हमेशा दूध के साथ लेना है, दूध के साथ केला भी ऐड करना है। आपको हमेशा एक कोशिश करना है कि आपकी कैलोरीज ज्यादा हाई हो। आप एक सर्विंग में अगर 1000 के आसपास कैलोरी कर दोगे, इसमें से आपको 400 कैलोरी लेना है, दो बनाना ऐड करना है, उसके साथ दूध ऐड करना है, चाहो तो ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है, ऐसे कर करके आपको 1000 के आसपास कैलोरी लेके जाना है। और कैलोरी जब आप एक बार में 1000 कंज्यूम करोगे तो आपकी बॉडी में वो स्टोर होने लगेगा, आपकी बॉडी में सरप्लस जाएगा और आपकी जो वजन है वो बढ़ने लगेगा। ऐसे आपको इस्तेमाल करना है। तो जो कुछ भी आप पाउडर इस्तेमाल करते हो, चाहे वो endura Mass हो चाहे किसी और किस्म की mass gainer हो, हमेशा दूध के साथ इस्तेमाल करना और एक केले या दो केले जरूर उसके साथ ही खाना, तभी खाना जब आप mass gainer खा रहे हो। अदरवाइज आप तो बाद में खा ही सकते हो, लेकिन mass gainer के साथ जरूर एक केले और दो केले इस्तेमाल करना। अब बात करें कि जो endura Mass है सच में कितना फायदा दिखाते हैं। देखो दोस्तों, endura Mass एक ऐसी चीज है, फायदा दिखाते हैं, वजन बढ़ते हैं। मैं मानता हूँ कि मैं खुद इसे इस्तेमाल किया हूँ और इससे मैं वजन बढ़ा है मुझे। तो दोस्तों इसकी फायदे तो हैं। और इसकी साइड इफेक्ट की बात करें तो ज़्यादा mass gainer के साइड इफेक्ट जल्दी जल्दी पता नहीं लगता है, लेकिन हाँ अगर आप एक बार में ज़्यादा खा लेते हो, जिसकी डाइजेशन की प्रॉब्लम है उस थोड़ा प्रॉब्लम में आ सकता है, क्योंकि डाइजेशन ये जल्दी होता नहीं है। अगर आप दूध के साथ लेते हो, साथ में केले भी ले रहे हो और ये mass gainer मिला रहे हो उसमें, तो उतना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। जिसकी डाइजेशन सिस्टम बेहतर है उनके लिए बहुत ही बढ़िया काम करेगा। अब बात करें कि कितने दिन में वजन बढ़ाते हैं और रिजल्ट कितने दिन में दिखाते हैं। देखो दोस्तों, मैं एक हफ्ते में कई कबार ऐसा हुआ कि मेरा वजन बहुत लॉस हो गया और मैं एक हफ्ते के लिए endura Mass इस्तेमाल किए और मुझे फायदा मिला, ऐसा हुआ है।
और कभी कभार ऐसा हुआ कि एक हफ्ते या दो हफ्ते में इस्तेमाल करी जा रहा हूँ लेकिन फ़ायदे नहीं हो रहे। तो फ़ायदे इसे तभी होते हैं जब इसे प्रॉपर आपको इस्तेमाल करना हो। दूध के साथ केले लेना है और आपको जो डाइट मील है जो आप खाते हो, दिन में तीन बार मील लेते हो, बड़े मील, और साथ में छोटा छोटा जो मील लेते हो वो भी आपको मेंटेन रखना पड़ेगा, तभी जाके आपके वजन बढ़ता है। और हमेशा एक चीज़ आपको ट्राई करना है, चाहे आप जिम जाओ ना जाओ, फ्री हैंड एक्सरसाइज आपको स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज घर में करना ही है। आप थोड़ी किस्म की आप एक्सरसाइज कर सकते हो, चाहे आप, आप पुशअप्स लगा सकते हो, पुलअप्स लगा सकते हो, ट्राई डिप्स आप कर सकते हो, आप थोड़ी स्क्वाट्स लगा सकते हो, ऐसे कुछ आपको करना ही होगा। क्योंकि अगर आपकी बॉडी को, आपकी मांसपेशी को थोड़ा तकलीफ ना ही दोगे, मसल टिश्यू को तोड़ोगे नहीं तो वो बनेगा ही नहीं। तो आपको थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करना है तभी जाके रिजल्ट दिखाते हैं। अगर आप सिर्फ ये mass gainer के भरोसे या सिर्फ इसे लोगे तो कभी वजन नहीं बढ़ेगा, उतना अच्छे से रिजल्ट नहीं दिखेगा और साथ में आपकी बॉडी में सिर्फ फैट स्टोर होते जाएगा जो आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा। तो दोस्तों जो लोग endura Mass इस्तेमाल करना चाहते हैं या इस्तेमाल करने वाले हैं, खरीद चुके हैं, तो उसके लिए मैं एक चीज़ बताऊंगा कि अगर आप इस चीज़ को सही से इस्तेमाल करोगे तो आपके वजन जरूर बढ़ेगा और इसे ज़्यादा दिन तक कंटिन्यू करने की ज़रूरत नहीं। किसी भी तरह की mass gainer आपको ज़्यादा दिन कंटिन्यू करोगे तो आपकी बॉडी में हार्मफुल इफेक्ट आ सकते हैं, ऐसा हो भी सकते हैं। तो दोस्तों मैं एक चीज़ बोलूँगा लास्ट में कि आप कुछ एक्सरसाइज ज़रूर ऐड करें अपनी रोज़ाना डाइट के साथ, आपकी जल्दी वजन बढ़ जाएगा। तो आज की वीडियो इतने खत्म करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए।